Hello everyone, welcome again my YouTube channel Aarti English Classes. आज अगेन मैं आई हूँ आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट फ्रेजेस लेकर। तो चलिए देख लेते हैं कि आज हम कौन-कौन से फ्रेजेस कवर करेंगे। तीन फ्रेजेस हम कवर करेंगे इस वाले वीडियो में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है कन्वर्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। तो चलिए पहला फ्रेज देख लेते हैं। पहला फ्रेज है पर्दाफाश करना। पर्दाफाश करने को हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि राज खोलना, है ना। जैसे कि मैं तुम्हारा पर्दाफाश कर दूंगा, या मैं तुम्हारा राज खोल दूंगा, या फिर मैं तुम्हारा रहस्य खोल दूंगा। कैसे भी आप इनको हिंदी में बोल सकते हो, बट इंग्लिश में इनको बोलने का एक ही तरीका होता है जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए, पर्दाफाश करना, इसके लिए हम एक फ्रेज यूज़ करते हैं, that is spill the beans, right. तो पर्दाफाश करने के लिए हम यूज़ करते हैं spill the beans about. About भी इसके साथ में हमें लगाना है, राइट। तो फर्स्ट एग्जांपल है पर्दाफाश कर दूंगा। अब देखिए फ्यूचर इंडेफिनिट का सेंटेंस है। फ्यूचर इंडेफिनिट में हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं shall and will according to the subject, and verb की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। तो एंड स्पिल को ही हम according to the tense use करने वाले हैं। तो सेंटेंस हो जाएगा I will spill the beans about you, right. किसका पर्दाफाश कर दूंगा? तुम्हारा। तो जिसके भी पर्दाफाश करने की बात होगी उसे हम अबाउट के बाद लिखने वाले हैं। तो सेंटेंस हो जाएगा I will spill the beans about you, right. तो सेंटेंस है I will spill the beans about you. Next देखिए, किसी ने मेरी सरप्राइज पार्टी का पर्दाफाश कर दिया, ठीक है। पास्ट का है सेंटेंस, तो वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाएंगे, मींस हम स्पिल्ड यूज करेंगे। Someone spilled the beans, right. Someone spilled the beans about my surprise party, right. तो सेंटेंस है someone spilled the beans about my surprise party. I hope समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट देखिए, क्या वह तुम्हारा राज खोलने जा रहा है? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है, इंटरोगेटिव है, इज आर एम का यूज करेंगे हम इसमें, और वर्ब में आईएनजी लगाएंगे। तो चलिए बना लेते हैं। तो क्या वह तुम्हारा राज खोलने जा रहा है? इज ही, बिकॉज हमारा सब्जेक्ट है ही, ही के साथ लगाएंगे is. Is he going to spill the beans about you, right. Is he going to spill the beans about you, right. तो सेंटेंस है is he going to spill the beans about you. Hope समझ में आ गया होगा आपको। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लीजिए, राइट। तो जब भी आपको ये वाला फ्रेज यूज़ करना हो कि पर्दाफाश कर दूंगा या कर दूंगी, जो भी बोलना हो, जिस भी टेंस में बोलना हो, तो आपको जस्ट यूज़ करना है स्पिल द बीन्स अबाउट। आगे सेंटेंस जो भी होगा आपका वो आप अपने अकॉर्डिंग बना लीजिएगा। होप समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज देखते हैं। नेक्स्ट फ्रेज है खिलवाड़ करना। तो इसके लिए हम एक फ्रेज यूज करते हैं, that is play around with. Okay, play around with.
राइट। तो इट्स प्ले अराउंड विद। तो चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ मत करो। मीन्स अपनी लाइफ को कोई सीरियसली नहीं ले रहा है या फिर ऐसे काम कर रहा है जिसकी वजह से लाइफ डिस्ट्रॉय हो सकती है, ख़राब हो सकती है। तो तब उस सेंस में हम कह सकते हैं कि अपनी लाइफ के साथ, अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ मत करो। एंड देखिए जो प्ले है उसे हम according to the tense use करने वाले हैं। एंड ये सेंटेंस है इंपेरेटिव, मत करो, तो डोंट से सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे। डोंट प्ले अराउंड विद, किसके साथ नहीं खिलवाड़ करना, तो जिसके साथ खिलवाड़ करने की बात होगी उसे हम विद के बाद यूज करेंगे। तो यहाँ पे बात हो रही है जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने की, तो सेंटेंस है don't play around with your life, don't play around with your life. तो सेंटेंस है don't play around with your life. Hope समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, तुम मेरी भावनाओं से खिलवाड़ क्यों कर रहे हो, राइट। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का सेंटेंस है। As I told you many times कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस में we use helping verb is are am according to the subject and verb fourth is used, right. तो वर्ब की फोर्थ फॉर्म हम लगाते हैं, मीन्स वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। तो चलिए बना लेते हैं। इंटरोगेटिव है, क्यों को स्टार्टिंग में लगाएंगे। Why are you playing around with my feelings, right. Why are you playing around, क्योंकि वर्ब में आईएनजी लगानी है तो प्ले में ही लगाएंगे। Why are you playing around with my feelings, right. तो सेंटेंस हो गया why are you playing around with my feelings, तो मेरी भावनाओं के साथ खिलवाड़ क्यों कर रहे हो। नेक्स्ट देखिए, तुम्हें उसकी ज़िंदगी से खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए थी। अब देखिए, चाहिए थी पास्ट का सेंटेंस है, चाहिए के लिए हम शुड का यूज़ करते हैं और जब पास्ट की बात होती है तो शुड हैव का यूज़ करते हैं एंड शुड हैव के साथ हम लगाते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म, मीन्स हम लगाने वाले हैं प्लेड। ओके, तो चलिए बना लेते हैं। You should not have played around with his life. His life और हर लाइफ कुछ भी हो सकता है, जेंडर क्लियर नहीं है, राइट। तो सेंटेंस है you should not have played around with his और हर लाइफ। इमोशंस डालो तो इमोशंस, उसकी भावनाओं से, उसकी फीलिंग से, तो तब यहाँ पे हम फीलिंग्स यूज़ करेंगे, राइट। तो इस तरह से आप सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं। बस आपको पता होना चाहिए कि खिलवाड़ करने के लिए हमें यूज़ करना है प्ले अराउंड विद। होप समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लीजिए, राइट। तो आप इसको यूज़ कीजिए अपने डेली कन्वर्सेशन में, जहाँ पे भी आपको रिक्वायर्ड है इसको यूज़ करने की। तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट फ्रेज है रत्ती भर भी। रत्ती भर को हम कह सकते हैं थोड़ा सा भी, जैसे कि मुझे तुम्हारी रत्ती भर भी परवाह नहीं है, या फिर मुझे तुम्हारी थोड़ी सी भी परवाह नहीं है, या फिर मुझे तुम्हारी बिल्कुल भी परवाह नहीं है। कैसे भी हम इसको हिंदी में बोल सकते हैं। तो इसके लिए हम एक फ्रेज यूज़ करते हैं, that is a fig of.
फर्स्ट सेंटेंस है, तुम्हें मेरी रत्ती भर भी परवाह नहीं है। प्रेजेंट का सेंटेंस है ये, प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम इसको बनाने वाले हैं। एंड परवाह करने के लिए हम यूज़ करते हैं केयर एंड डोंट हम इसमें यूज़ करने वाले हैं। वाई? बिकॉज सब्जेक्ट है हमारा यू, यू के साथ हम डू लगाते हैं, सभी को पता होगा। तो सेंटेंस हो जाएगा you don't care a fig of me, right. तो किसकी परवाह नहीं है? मेरी। तो you don't care a fig of me, right. तो सेंटेंस हो गया you don't care a fig of me, तुम्हें मेरी रत्ती भर भी परवाह नहीं है या फिर जरा सी भी परवाह नहीं है। ऐसे भी बोल सकते हैं जरा सी भी, है ना, रत्ती भर भी या फिर जरा सी भी, ऐसे बोल सकते हैं सेंटेंस को, राइट। तो नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, मैं रत्ती भर भी तुम्हारा विश्वास नहीं कर सकती, ठीक है, या फिर मैं जरा सा भी तुम्हारा विश्वास नहीं कर सकती। अब ये यहाँ पे कैन का सेंटेंस है, प्रेजेंट का सेंटेंस है, कैन का यूज करेंगे तो सेंटेंस हो जाएगा I can't believe a fig of you. किसका नहीं कर सकती मैं? तुम्हारा नहीं कर सकती विश्वास। तो ऑफ के बाद हम यूज करने वाले हैं तुम्हारा, I can't believe a fig of you, right. तो सेंटेंस हो जाएगा I can't believe a fig of you. अगर इसको पास में बोलना कि मैं तुम्हारा रत्ती भर भी परवाह नहीं कर सकती थी, तो तभी हम यहाँ पे कुड का यूज करेंगे। सेम यहाँ पे अगर ये सेंटेंस मुझे पास में बोलना है कि तुम्हें मेरी रत्ती भर भी परवाह नहीं थी, तो तब हम यहाँ पे यूज करेंगे डिंट का, बिकॉज पास्ट इंडेफिनिट में डिड का यूज होता है। You didn't care a fig of me, ऐसे आप सेंटेंस को बना सकते हो किसी भी टेंस में। बस आपको पता होना चाहिए कि रत्ती भर, राइट, एंड जरा सी भी के लिए हम यूज करते हैं आ फिग ऑफ। नेक्स्ट देखिए, दूसरे क्या सोचते हैं। अब इसमें दो क्लोज है, ये सेंटेंस मैंने थोड़ा सा बड़ा लिया है और इसमें दो क्लोज है हमारे पास में। पहली क्लोज है दूसरे क्या सोचते हैं एंड दूसरी क्लोज है इसमें मुझे इसकी रत्ती भर भी परवाह नहीं है। तो चलिए बना लेते हैं। हम ये बनाएंगे स्टार्टिंग में बिकॉज इसको हम एज एन ऑब्जेक्ट यूज करने वाले हैं इस वाले क्लोज को। तो चलिए बना लेते हैं, मुझे इसकी रत्ती भर भी परवाह नहीं है, I don't care a fig of, right, I don't care a fig of. किसकी परवाह नहीं है? दूसरे क्या सोचते हैं, ठीक है। तो हम प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट लगाएंगे, दूसरे क्या सोचते हैं, तो what others think, I don't care a fig of what others think, right. तो सेंटेंस है I don't care a fig of what others think. अगर ऐसा होता कि दूसरे क्या कहते हैं, मुझे कोई परवाह नहीं है इस बात की, तो, तो अगर कहते हैं तो तब यहाँ पे हो जाता वॉट अदर्स से। तो ऐसे आप सेंटेंस को बना सकते हो। होप समझ में आ गया होगा आपको। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लीजिए, राइट। तो अगर आज के बाद आपको जरा सी भी रत्ती भर भी यूज़ करना है तो you just have to use a fig of. और आई थिंक समझ में सारा पैटर्न आपको आ ही गया होगा सेंटेंस कैसे बनाना है। तो बस तीन फ्रेजेस थे जो कि मैं आज आपके लिए लेकर आई थी, तीनों हमने कवर कर लिए हैं एंड आई थिंक ये आपके लिए यूजफुल होंगे एंड होप आप इनको यूज़ भी करने वाले हो अपने डेली लाइफ में। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इम्पोर्टेंट फ्रेजेस के साथ में, कुछ और इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस के साथ में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.